हेलो फ्रेंड्स कल हमने चंदू चाचाने तस्वीर टांगी इस पाट के पांचवी कक्षा के स्वाध्याय में प्रश्ण और उत्तर किसने किस से कहा और शब्दों का खेल देखा था तो आज उसमें से कुशन नमबर टू एक से ज़्यादा दिवार हो तो हम दिवारे कहते हैं है ना तो दिवार एक वचन हो गया और दिवारे बहुचन हो गया जैसे कि माराठी में एक वचन अनेक वचन होता है ओके मैं आपको एक उधारन देता हूँ जैसे कि देखो गाई गाएं मकड़ी मकड़िया मरठी में बोले तो गाई गाई कुत्रा कुत्रे कुत्री है ना ऐसे हम एकवचन से बोचन बनाते हैं तो हमको इस स्वाध्याय में एक चार्ट दिया गया है और उसमें कुछ एकवचन और कुछ बोचन दिये हैं और जहाँ एकवचन दिया है उनके बोचन हमको लिखने है और जहां बहुए चन दिया है उनके एक वचन हमको लिखने हैं तो पहला मेज, मेज मतलब conversations, एंगलिश में हम table बोलते हैं क्या बोलते हैं, table मेज, उसका बहुए चन है मेजें मेज एक वचन हो गया, मेजें बहुए चन हो गया छिक है? दूसरा, बिल्ली, बिल्ली मतलब मांजर, कैट, बिल्ली, बिल्लिया, बिल्ली का बहुचन क्या है, बिल्लिया, ओके, थर्ड, कमरा, कमरे, उन्हों बहुचन दिया है, इधर, कमरे, तो हम उसका एक बहुचन कर सकते हैं, कमरा, चौथा रुपया मतलब एक रुपया और ज्यादा हो तो रुपय दो रुपय, पांच रुपय, छे रुपय, साथ रुपय, आठ रुपय, दस रुपय है न? और लास्ट उन्होंने बहुँ चन दिया है कीले मतलब मराटी में बोलते हैं कीले का एक वचन है कील कील मतलब खिडा खिडा, खिडे, वैसे कील, कीले तो एक बार मैं आउर रेट करके दिखाता हूँ मेज, मेजें, बिल्ली, बिल्लियां, कमरा, कमरे, रुपया, रुपये, कील, कीले ओके? प्रश्न तीसरा प्योग करके दिया है, आपको अभी जो मैंने प्रश्न लिया था, एक वचन बहुवचन का और ये भी मुहावरे का, तो ये दोनों अपने नोड़ बुक में लिखने हैं, ठीक है? अभी मैं रीट करता हूँ, पहला मुहावरा, फुसलाना पुसलाना, इसका अर्थ है नुभाना, खुशा मत करना तो एक वाक्य मैं बतता हूँ आपको, चंपा चाची चंदू चाचा को फुसला कर बजार में ले गई चापिंग करने ले गई होगी, चंपा चाची चंदू चाचा को फुसला कर बजार में ले गई दूसरा तैश में आना और इस मुहावरे का अर्थ है कठीनता से धहर्य धारन करना मतलब उसका धहर्य धार्य समाप्त हो गया होता है पर फिर भी वो धहर्य धारन किया हुआ रहता है कठीनता से तो तैश में आना इसका अर्थ है कठीनता से धहर्य धारन करना और उसका वाक्य देखो कैसे होता है चाचा ने तैश में आकर बहुत सारे वादे किये थे तो यह हो गया दूसरा तीसरा दाथ पीसना दाथ पीसना मतलब इसका जो मीनिंग है इस मोहावरी का जो अर्थ है बहुत ज़्यादा गुस्सा करना तो इसका वाक्य देखो पत्नी अपने पती को दाथ पीस कर गालिया दे रही थी अब भी अगर आपको भी ज़्यादा गुस्सा होता है तो आप भी दाथ पीसती हो ना इसे क्या पुल रह रहे पागल इसे बोलते हैं ना दाथ पीस कर तो ये दाथ पीस ना होता है मरठी में हम बोलते हैं ना दाथ खाउन बोले ज़्यादा दाथ ओठ खाने चौथा चिल्लाना इस मुहावरे का अर्थ है जोर से बोलना बड़ी आवाज में बोलना तो इसका वाक्य देखो दादी मा चिल्ला कर बोल रही थी दादी मा चिल्ला कर बोल रही थी शायद किसी जगडा हुआ होगा या जगडा चल रहा होगा तो दादी मा चिल्ला कर बोल रही थी चिल्लाना जोर से बोलना बड़ी आवाज में बोलना पांचवा बोहे तानना आप ऐसे घूर के देखते हो ना भूवे उपर उठा कर मतलब भूवे तानना इस मोहावरिकार्त है शोब, गुस्सा प्रकट करना गुस्सा प्रकट करना, घूर घूर के देखना टावल को नीचे देखते ही मा की भूवे तन्य लगी माने भवे तानी ऐसे भोता है मतलब हर चीज हर वस्तू अपने अपनी जगह रखनी चाहिए ऐसे नीचे टावल फेक दिया तो टावल को नीचे देखते ही मा की भवे तन्ने लगी और शिक्स्त जल्लाना जल्लाना गुस्से से बोलना शर्मा जी जल्ला कर कुछ भी बोलने लगे तो ये सारे मावरे उसका अर्थ और उसके प्रयोग किये हुए वाक्य आप अपने नोटबुक में लिखो उसकी फोटो कॉपी मुझको अपने वाटसब ग्रूप पे बेजो या परसनल पे भेजो ओके तो आज के लिए वस इतना ही थैंक यू